आप बताओ कहाँ पे जो ये है, जो एलिफेंट्स वगैरह हैं?
एलिफेंट के पास में, एलिफेंट के लेफ्ट हैंड में।
हाँ ये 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 देवी शक्तियाँ।
हाँ।
गुड मॉर्निंग गाइस, कल हमने कर लिए थे सारे फोर्ट कवर कर लिए और आज है डे थर्ड।
सो गाइस, जाना तो हमने शॉपिंग करने था, पर अभी भाई साहब कहते हैं gatore ki chhatriyan चल लेते हैं, तो gatore ki chhatriyan जा रहे हैं, बहुत अच्छी बता रहे हैं देखने में, चलो जाके फिर पता चलता है। ऑटो वाले नहीं है, नए भैया मिले हैं तो वो कहते काफ़ी अच्छा है, आप जाकर देखो।
कौन सा था ये? महाराजा सवाई सिंह ने म्यूजियम ट्रस्ट बनाया था, रॉयल गेट है ना, इसके अंदर है गाइस रॉयल गेट। चलते हैं। जो आप कल बोल रहे थे ना ऊपर जाना है, है ना, चलो यहाँ पे करेंगे आपकी फोटो करवाएंगे यहाँ दोनों जने, है ना। रॉयल गेट तो नहीं है क्या ये? आगे है, आजो चलो। ये कार्विंग की हुई है पत्थर पे ना, सारी आपको कार्विंग देखने को मिलेगी। ये देखो हैंड कार्विंग है। इसके अंदर आ गए, फोटो कर रही है वो। चले हाँ ये है ना ऊपर जा रही है देखो, आओ इधर एक बार। ये देखो गाइस,
वो पेंटिंग वगैरह की हुई है यहाँ पे। यहाँ से पीछे ऊपर जाया जाएगा ना। ये क्या बना हुआ है, ये
छतरियां तो समाधियां होती है।
छतरियाँ सी? नहीं नहीं वो नहीं चीज़ है ये। <laughs> इस दूसरी साइड जा रहे हैं, काफ़ी बड़ा बना हुआ है, अंदर बहुत ज़्यादा अगर फैला हुआ तो यहाँ से यू टर्न ले लेंगे, आगे नहीं जाएंगे। शक्ल तो बिगड़ गई हमारी धूप में घूमते घूमते। व्लॉगिंग करना है कॉन्सेप्ट होना चाहिए, बहुत टफ है गाइस। शाम तक वो थोड़े टाइम में कवर करना किसी चीज़ को। ये देखो आपको चीज़ दिखाता हूँ एक मैं, ये देखो सुरभि एक काम करेगी, मत दिखाना। आओ ये क्या था?
यहाँ से बताऊँगा, एक सेकंड लगाऊँ मैं बताता हूँ आपको।
हाँ जी,
यहाँ के जो राजा थे सवाई भवानी सिंह जी, सवाई भवानी सिंह के पिताजी थे सवाई मान सिंह, और सवाई मान सिंह के पिताजी थे सवाई जय सिंह।
सवाई भवानी सिंह हम्म ठीक है
ठीक है। सवाई भवानी सिंह की औलाद नहीं होती थी। भवानी सिंह ने बोला जो मेरी समस्या का हल पूरा कर देगा उसको मुंह मांगा इनाम दिया जाएगा।
ठीक है।
ये जो आप सामने जो चौकी देख रहे हो,
चौकी इधर ध्यान का। हाँ,
ये सामने जो चौकी देख रहे हो, यहाँ पे भवानी सिंह हर साल की साल बलि चढ़ा करते थे देवी की।
देवी बकरा बुकरा काटते थे।
हाँ जी, और बलि चढ़ा के यहाँ पे स्विमिंग किया करते थे।
ठीक है
यहाँ पे स्विमिंग पूल बना हुआ है इसके डाउन में।
ठीक, हाँ ये बना हुआ है, दिखाना थोड़ा, ये बना हुआ है। हाँ जी हाँ जी हाँ जी,
तो यहाँ पे सर जो बलि चढ़ाया करते थे, देवी उनकी बलि इनकार कर देती थी, स्वीकार नहीं करती थी।
हम्म हम्म हम्म
तो उन्होंने कहा जो मेरी समस्या का हल पूरा कर दिया उनको मुँह मांगा इनाम दिया जाएगा।
ठीक है।
उनकी जो समस्या का हल करना पूरा है वीरेंद्र पारीक जी। उन्होंने कहा कि बोला बालक जो तू यहाँ पे जो बलि चढ़ाता देवी की, वो तेरी बलि इनकार कर देती, स्वीकार नहीं करती। राजा भवानी सिंह ने पूछा इसकी कोई वजह? बोला आप सबसे पहले तो यहाँ पे एक पूजा कराओ। ये देख रहे हो आप, हाँ ये
अच्छा ये ये हवन कुंड है जो बोल रहे थे, हम बोल रहे थे, गेस किया था हमने पहले कि ये हवन कुंड है शायद तक, है ना?
यहाँ पे देवी पूजा होती, सरला देवी की, सरला देवी की देवी पूजा होती।
देवी पूजा। अच्छा
देवी ने कहा गुरुजी को आप छोटे से मानव हो गए, इतनी बड़ी बात बता रहे हो, तो मैं आपको देवी शक्ति दे के जाती हूँ, आप किसी भी इंसान को बताओगे तो आपकी बातें भगवान की तरह सच्ची होगी।
ठीक है,
वो जो सामने जो पॉइंट देख जो देख रहे हैं आप पिलर के पास में, गुरुजी को देखो दे, जो सरला देवी है, देवी शक्तियाँ दे रही है ऊपर, देख रहे हो आप, हाँ ऊपर, लेकिन शूज डाउन, ठीक है।
हाँ हाँ ठीक है। अच्छा अभी ऊपर जा सकते हैं हम? अच्छा ओके ओके।
लाओ मुझे दो। हाँ आप बताओ कहाँ पे जो ये है,
आज सामने
जो एलिफेंट्स वगैरह हैं?
एलिफेंट के पास में, एलिफेंट के लेफ्ट हैंड में आगे वाला, हाँ
हाँ ये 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 देवी शक्तियाँ, ठीक है।
ठीक है। फिर देवी ने कहा कि आप इसके बारे में बताओ, तो यहाँ पे देवी पूजा होती है एक भवन होगी, ठीक है। फिर गुरुजी ने कहा कि बोला आपकी अगर औलाद हो जाएगी तो औलाद एक होगी, या बेटा हो या बेटी हो, वो आपके नसीब की बात है।
हाँ जी ठीक है
उन्होंने अपने तंत्र मंत्र से एक स्टोन दिया था राजा भवानी सिंह को, तो उन्होंने एक बेटी हुई थी दिया कुमारी, वो आज भी जिंदा, और दिया कुमारी का एक बेटा है।
ठीक है, आज भी जिंदा है, ठीक है।
हाँ जी। और गुरुजी अगर सिटी पैलेस में अगर बैठते तो टेन थाउजेंड रुपीज़ फीस लेते हैं, अगर किसी प्राइवेट कलेक्शन में बैठते तो फ्री दे देते हैं, कोई देखने का कोई चार्ज नहीं, कोई फीस नहीं है।
ये बोलते रहो आप बस। तो गाइस देख सकते हैं आप, इसमें हर ये स्टोन की अलग नहीं लगाई हुई, इसी इसी पिलर के अंदर जो
और इसको सबसे महंगे पत्थर से बना गया है, जैसे इटालियन पत्थर से बना हुआ है।
क्या जी,
इटालियन पत्थर पूरे Rajasthan में, पूरे वर्ल्ड में सबसे महंगा था।
अच्छा पूरे वर्ल्ड में जो सबसे कॉस्टली पत्थर है इटालियन पत्थर महंगा आता है, इससे कार्विंग करके बनाई है। देखो आप देख सकते हो, मतलब इतनी अच्छे से कार्विंग उसी टाइम में आर्टिस्ट ने क्या सोचा होगा, क्या बनाया होगा, है ना। ये आप ऊपर देख सकते हो जितने भी स्कल्पचर बने हुए हैं, ये देवी पूजा, ये स्टोरी होते हैं, इसको इलस्ट्रेशन बोलते हैं, है ना इंग्लिश में। इलस्ट्रेशन का मतलब होता है स्टोरी टाइप चलती थी पहले टाइप ना, जैसे पिट, पिट, पिक्टोग्राफी आप एक भाषा कह सकते हैं, जैसे जैसे पुरानी खुदाई हुई थी, जैसे पिक्चर बना बना के चलते थे, जैसे यहाँ पे भैंसे है शिकार कैसे करना है, वैसे ना पिक्टोग्राफी की तरह ये इलस्ट्रेशन चलते थे पहले, बस पूरी स्टोरी बता दी है ना, देख के नहीं करना था। बहुत अच्छा। चले भाई जी, हम्म
चलो उस मंदिर को शान शौकत के साथ ऊपर स्वागत से लेके गए अंबर फोर्ट के अंदर,
ठीक है।
और आज भी अंबर फोर्ट के वहाँ पे कोई टिकट नहीं होती है।
और वो क्या है वो जो ऊपर दिख रहे हैं,
वो सामने उसे टाइगर फोर्ट कहा जाता है।
आ, ऊपर जाया जाता है उसको टाइगर फोर्ट, मतलब ज...
हाँ जी, टाइगर फोर्ट यानी कि नाहरगढ़ फोर्ट।
अच्छा वो अलग है, नाहरगढ़ फोर्ट से अलग है वो, मतलब वहां पे देख के कुछ कर सकते हैं।
जी, आप पिक्चर वगैरह वीडियो बना कुछ भी बना सकते हो।
ओके ओके चलो फिर चलते हैं।
नहीं, ये वाला हर जगह पूजा ही होती थी सारे खंडों में।
हाँ जी, यहाँ पे सात यज्ञ मंडल लगे हुए दीदी,
ओके
आप सब में देखोगे आपको ये कौन नजर आएगी।
गाइज आप देख सकते हो मतलब क्या चीज बनाई है। मुझे जो अच्छी लगती है इटालियन पत्थर की, या ये कौन सा पत्थर है?
ये एक ही पत्थर है सर।
अच्छा तो जो कार्विंग इनकी अच्छी लगती है ना।